हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग। आज हम हमारा Science का चैप्टर टू जिसका नाम है the living world, इसका हम लेक्चर थ्री करने वाले हैं। ठीक है, लेक्चर थ्री हमारा लास्ट लेक्चर होगा हमारा इस चैप्टर का। तो देखो, हमने लेक्चर टू तक हमने कहाँ तक किया था, हमने सेल के बारे में देखा था कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं, ये सब हमने लेक्चर टू तक देखा था। अब हमारा अगला टॉपिक जो आएगा, आपको पेज नंबर फिफ्टीन से स्टार्ट करना है। पेज नंबर फिफ्टीन पे हमारा क्या है, पहले सर्वे इंस्टीट्यूट। देखोगे आप, टॉपिक दिया गया है आपको। हमारा जो आज का पहला टॉपिक है वो क्या है, हमारा है सर्वे इंस्टीट्यूट। ओके, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। देखो आपको पेज नंबर फिफ्टीन पे पहला दिया गया है इंस्टीट्यूट एट वर्क, वो हम करने वाले हैं। तो देखो सर्वे इंस्टीट्यूट होता क्या है, क्या है तो देखो, जो भी हमारे इंडिया में, हमारे भारत देश में जो भी प्लांट्स है, जो भी पेड़ है और जो भी जानवर है, तो उनके बारे में सर्वे करना, उनके बारे में जानकारी निकालना और उन्हें उनकी रक्षा करना, उन्हें बचाना इस इंस्टीट्यूट का काम है, जिसे हम सर्वे इंस्टीट्यूट भी बोलते हैं। तो ये इंस्टीट्यूट देखो, दो इंस्टीट्यूट है जो एनिमल्स को और प्लांट को बचाते हैं, उनकी रक्षा करते हैं और उनके बारे में सर्वे करते हैं, उनके बारे में जानकारी देते हैं, जानकारी निकालते हैं। तो देखो जो सर्वे इंस्टीट्यूट है उसका नाम क्या है, पहला हमारा जो सर्वे इंस्टीट्यूट है उसका नाम है बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया। तो आप कैसे लिखोगे, यहाँ पे हमारा पहला जो है वो है बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया। ठीक है, तो ये जो हमारा सर्वे इंस्टीट्यूट है ये कब बना था, ये हमारा साल अठारह सौ नब्बे में बना था। कभी? साल अठारह सौ नब्बे में। तो देखो ये जो हमारा बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया है ये क्या करता है, ये जो प्लांट्स है, जो पेड़ पौधे हैं, उनके बारे में ये सर्वे करते हैं और उनकी रक्षा करते हैं, उन्हें कंजर्व करते हैं। तो हमारा जो जानवरों के लिए है, जो जानवरों के बारे में सर्वे करते हैं, उनकी रक्षा करते हैं, वो कौन सा इंस्टीट्यूट है, तो देखो उसका नाम है, यहाँ पर आप लिख दो zoological zoological survey of India. यहाँ पे हम वापस लिखते हैं सर्वे ऑफ इंडिया। तो ये कौन से साल में बना था, ये साल उन्नीस सौ सोलह नाइनटीन सिक्सटीन में बना था। ये हमारा दूसरा सर्वे इंस्टीट्यूट जो है। आप समझ गए, हमारा जो प्लांट, पेड़ पौधों का जो सर्वे करते हैं, उन्हें जो कंजर्व करते हैं, उस इंस्टीट्यूट का नाम है बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया। और जो हमारे जानवरों की आ, के बारे में सर्वे करते हैं और उनकी रक्षा करते हैं, उन्हें कंजर्व करते हैं, उस इंस्टीट्यूट का नाम है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। ठीक है, तो ये हमारा हो गया, हमने सर्वे इंस्टीट्यूट के बारे में पढ़ लिया। अब आगे आते हैं, तो देखो अभी अगला टॉपिक हमारा है यूजफुल लिविंग थिंग्स, मतलब कि ऐसे जीव जो हमारे काम आते हैं, हमारे जो यूज के रहते हैं। ठीक है, तो देखो यहाँ पे हम टॉपिक देते हैं अपना, अगला क्या रहेगा, यूजफुल लिविंग थिंग्स। तो देखो यहाँ पे हमारे यूजफुल लिविंग थिंग्स में क्या रहेंगे, लिविंग थिंग्स क्या होते हैं, एक तो हमारा प्लांट भी लिविंग थिंग है, एनिमल भी लिविंग थिंग है। तो प्लांट और एनिमल जो हमारे काम के रहते हैं, जो हमारे यूज में आते हैं, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ते हैं प्लांट के बारे में। तो हमारा पहला है यूजफुल प्लांट्स। ओके, तो देखो जो प्लांट रहता है, हमें प्लांट से क्या मिलता है, हमें प्लांट से खाना मिलता है। ओके, तो खाना किस किस रूप में मिलता है हमें? देखो प्लांट से हमें सबसे पहले क्या मिलता है, खाना, मतलब कि हमें फूड मिलता है प्लांट से। और ये फूड रहता है कैसे कैसे मिलता है हमें, फ्रूट मतलब फल के रूप में मिलता है हमें, ये हमारा जो फूड रहता है। और हमें कैसे मिलता है, वेजिटेबल्स मतलब कि सब्जी के रूप में भी हमें हमारा फूड मिलता है। और हमें देखो ग्रेन जो अनाज रहते हैं उसके रूप में मिलता है हमारा ये फूड। और लीफी वेजिटेबल्स जो रहते हैं, लीफी वेजिटेबल्स के भी रूप में मिलता है। तो आप यहाँ पे लिख दो लीफी वेजिटेबल्स, यहाँ पे लीफी वेजिटेबल्स। तो देखो हमारा जो फूड है, जो खाना है, हमें प्लांट से fruit, vegetables, grain, leafy vegetable, ये सारे रूप में मिलता है। ओके, और हमारे प्लांट क्या काम आते हैं, हम प्लांट से मेडिसिन भी बनाते हैं, दवा भी बनाते हैं। तो हमें प्लांट से दूसरा कौन सी चीज़ मिलती है, मेडिसिन, हमारी जो दवा है वो हमें प्लांट से मिलती है। तो देखो जो हमें मेडिसिन के काम में जो प्लांट आते हैं वो कौन कौन सी है। देखो सबसे पहले आप नीम लिख सकते हो, नीम का जो प्लांट है उसका हम क्या करते हैं, उससे मेडिसिन बनाते हैं। और क्या है, और अगर आप देखोगे आपके जो बुक में दिया गया है वो कौन कौन से प्लांट है, वसाका जिसका दूसरा नाम है अडल्सा, और हमारा कौन सा है, हमारा हिरडा, और हमारा है एस्पेरेगस, एस्परेगस, एंड हमारा जो एस्पेरेगस का दूसरा नाम भी जो बुक में दिया गया वो क्या है, शतावरी, शतावरी। तो ये सारे जो प्लांट है ये हमें मेडिसिन, दवा बनाने के काम में आते हैं। तो आप समझ गए यूजफुल प्लांट कौन कौन से हमारे हैं। एक तो यूजफुल प्लांट हमारे, मतलब प्लांट जो हमारे काम में है वो कैसे आता है, एक तो खाने के लिए हम प्लांट से हमें खाना मिलता है, और वो खाना कैसे मिलता है, फ्रूट से मतलब फल से, वेजिटेबल से मतलब सब्जियों से, ग्रेन मतलब अनाज ये सब के रूप में, लीफी वेजिटेबल्स मतलब जो पत्ती जो पत्ती रहती है, जैसे कि आप जो भी साग रहे, धनिया की पत्ती रहे, तो ये सब के रूप में भी हमें खाना मिलता है प्लांट से। और जो प्लांट है हमारे मेडिसिन, हमारे दवा के भी काम में आते हैं, जैसे कि नीम हो गया, वसाका हो गया, हिरडा हो गया, ये सारे जो प्लांट है इससे हम दवा बनाते हैं, अलग अलग मेडिसिन बनती है। तो इस तरीके से प्लांट हमारे यूज़ में आते हैं, हमारे काम में आते हैं। अब हम देखते हैं यूजफुल एनिमल्स, मतलब जानवर हमारे काम में कैसे आते हैं। ठीक है, तो ये अगर आपको लिखना है आप लिख लो, मैं ये सब डिलीट कर रहा हूँ, अभी हम आगे देखेंगे। ओके, डिलीट कर दो।
अब चलो यहाँ पे देखो, अब हमारा अगला टॉपिक है यूजफुल एनिमल्स, मतलब कि जानवर हमारे काम में कैसे आते हैं। तो हम यहाँ पे अपना अगला टॉपिक देते हैं यूजफुल एनिमल्स। तो देखो एनिमल हमारे काम में कैसे आते हैं। तो देखो कुछ कुछ एनिमल को हम पालते हैं, कुछ कुछ एनिमल को हम अपना पेट बनाते हैं, कुछ कुछ जो एनिमल्स है हमारे घर की समझ लो एक तरीके से रक्षा करते हैं, जो हम जिसको हम पेट बनाते हैं वही एनिमल। और कुछ कुछ एनिमल्स को हम क्या करते हैं, आ, उसको खाते भी हैं, जैसे कि चिकन हो गया, और हमारा आ, गोट बकरी हो गई, उसे भी खाते हैं, ठीक है। और कुछ कुछ जो एनिमल है लोग पाल कर उससे क्या करते हैं, अपना अपनी रोजी रोटी चलाते हैं, ओके। और अर्थवॉर्म, अर्थवॉर्म भी एक एनिमल है, तो उससे क्या होता है, वो एग्रीकल्चर, खेती में, खेती बाड़ी में बहुत काम आता है, ठीक है। तो उससे क्या होता है, जो हमारी खेत की जो मिट्टी रहती है अर्थवॉर्म से उपजाऊ बनती है और अच्छी मिट्टी बनती है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हम एनिमल को क्या करते हैं, हम एनिमल को सबसे पहले डोमेस्टिकेट करते हैं, मतलब पालते हैं हम। सबसे पहला हमारा जो यूजफुल एनिमल है, जैसे कि कौन से एनिमल को हम पालते हैं बताओ। एनिमल जैसे कि एग्जाम्पल यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, हमारी जो काऊ हो गई, गाय को हम पालते हैं, और हमारा जो बफलो हो गए, बफेलो, बफलो को भी हम पालते हैं, और हमारे कौन से हैं, काऊ, बफलो, गोट, गोट को भी हम पालते हैं। ये सारे जानवर को हम डोमेस्टिकेट करते हैं, पालते हैं। और ये जो एनिमल है ये हमारे बहुत काम आते हैं। जैसे काऊ जो है, काऊ हमें दूध देती है, तो हम उस दूध को बेचते हैं या तो उस दूध को पीते हैं, तो ये काऊ इस तरीके से काम आती है। बफेलो, गोट, इसी तरीके बफेलो गोट भी हमारे बहुत काम आते हैं। गोट भी हमें दूध देती है, तो गोट जिसके पास गोट रहती है वो दूध या तो खुद पीता है या तो बेचकर पैसे भी कमाता है। तो इस तरीके से जो एनिमल को हम डोमेस्टिकेट करते हैं वो काम आते हैं। उसके बाद देखो डोमेस्टिकेट हो गया। अभी हम एनिमल को और किस तरीके से यूज़ करते हैं, हम उन्हें पेट अपना बनाते हैं। क्या करते हैं हम, सेकंड हम उन्हें पेट बनाते हैं। मतलब कौन कौन से जानवर हैं जिन्हें हम पेट बनाते हैं, जैसे कि पेट बनाते हैं जो जानवर हो गए, डॉग हो गए हमारा, और क्या है, डॉग के बाद कैट, ये जानवर हो गए। अब अगर आप और भी लिखना चाहो तो हम पैरोट को भी अपना पेट बनाते हैं। तो देखो जो पेट एनिमल है, जो हमारे डॉग, कैट, पैरट है, इनको हम क्या करते हैं, इनके साथ हम रहते, इनको हम अपने साथ अच्छे से रखते हैं, इनकी देखभाल करते हैं, इनके साथ खेलते हैं। तो पेट एनिमल लोग इसके लिए पालते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, देखो कुछ कुछ एनिमल से हम ट्रांसपोर्ट भी करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, अपने गांव में देखा होगा। तो देखो थर्ड हमारा है कौन सा, एक ऐसे एनिमल जिनको हम means of transport, means of transport, मतलब कि इन एनिमल्स को हम क्या करते हैं, हम ट्रांसपोर्ट के लिए यूज करते हैं। मतलब एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाने के लिए हम इन एनिमल को यूज करते हैं। सामान हो या तो हमें खुद जाना हो, तो कौन कौन से वो एनिमल आएंगे। सबसे पहले देखो आपने सुना होगा हॉर्स, मतलब घोड़ा जो रहता है उस पर बैठकर लोग एक जगह से दूसरी जगह का सफ़र करते हैं। पहले के समय में लोग हॉर्स का ही यूज़ करते थे, एक जगह से दूसरी जगह अगर जाना होता था, लंबी दूरी तय करनी होती थी तो हॉर्स का यूज़ करते थे। और देखो आपने गांव में देखा होगा कि लोग बैलगाड़ी रहती है ना, उस पर भी बैठकर लोग सफ़र करते हैं। तो आप यहाँ पे लिख दो ऑक्सन, मतलब बैल गाड़ी को भी लोग यूज़ करते हैं मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट में, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। और हमारा है रेगिस्तान में कैमल, कैमल का भी यूज़ होता है मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट में। कैमल से भी लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। आप रेगिस्तान में अगर देखोगे टीवी में या कोई बुक में आपको दिखेगा कि कैमल के ऊपर लोग बैठकर सफ़र कर रहे हैं। अगर आप कभी जाओगे राजस्थान साइड या कहीं और जहाँ पे रे, रेगिस्तान हो, वहाँ पर आपको दिखेगा कि लोग कैमल के ऊपर सवारी करते हैं। ठीक है, ये हो गया हमारा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट जो एनिमल है वो हो गए। और उसके बाद देखो आते हैं हमारा जिस जानवर को हम खाने के जैसे यूज़ करते हैं, हम जो जानवरों को हम खाते हैं, तो क्या हो गया आएगा हमारे जो फूड, जानवरों से जो हमें फूड मिलता है। फोर्थ है फूड, जिन जानवरों से हमें फूड मिलता है, मतलब जिन जानवरों को हम खा, खाते हैं, कौन कौन से वो जानवर हो जाएंगे। आप कौन से खाते हो, या हो सकता है आप नहीं खाते होगे, बाकी लोग जो खाते हैं वो जानवर कौन से हैं, फिश है। फिश लोग बहुत पसंद करते हैं खाने में। और क्या है हमारे फिश के अलावा है शीप, गोट, ये सब आपके बुक में दिया गया है, शीप, गोट और हमारा फॉल्स, ये मुर्गी जैसा है आप बोल सकते हो फॉल। तो ये जो जानवर है इन्हें हम खाते हैं, इनको खाने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, और देखो ये जो जानवर हैं कुछ कुछ लोगों के लिए ये क्या रहते हैं, ऑक्यूपेशन। ये ऑक्यूपेशन में भी मतलब लोग अपना रोजी रोटी भी इन्हें बनाते हैं, पालते हैं, इन्हें बेचते हैं और पैसा कमाते हैं। ठीक है, अब हमारा लास्ट है अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म जो जान ये एनिमल है, अर्थवॉर्म देखो ज़मीन के अंदर रहता है और ये जो अर्थवॉर्म है हमारी ज़मीन को क्या करता है, उपजाऊ बनाता है, यूजफुल बनाता है और भी ज़्यादा अच्छा बनाता है। तो ये किसके लिए यूज आता है अर्थवॉर्म हमारा, एग्रीकल्चर के लिए। तो हमारा जो अर्थवॉर्म है ये एग्रीकल्चर के लिए ज़्यादा यूज़ होता है। तो मतलब अर्थवॉर्म जो है ये किसानों के यूज़ का बहुत ज़्यादा रहता है, किसानों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहता है, क्योंकि ये इनके अगर खेत में रहता है तो उस जगह की मिट्टी को उपजाऊ बनाता है और भी ज़्यादा अच्छी फसल होती है वहाँ पर। ठीक है, तो हमने देख लिया यूज़फुल एनिमल्स के बारे में और यूज़फुल प्लांट्स के बारे में। अब हम आते हैं हार्मफुल, हमने यूज़फुल लिविंग थिंग्स के बारे में पढ़ा जिसमें प्लांट्स और एनिमल्स थे। अब हम आते हैं हार्मफुल लिविंग थिंग्स की तरफ। हार्मफुल लिविंग थिंग्स मतलब ऐसे प्लांट या ऐसे एनिमल जो हमें नुकसान पहुंचाते हो, हमारे लिए नुकसानदेह हो, उनको हम बोलते हैं हार्मफुल लिविंग थिंग्स। चलो हम आगे चलते हैं। अब हमारा अगला टॉपिक है हार्मफुल living things. तो देखो हार्मफुल लिविंग थिंग्स में क्या क्या रहेंगे। पहले देखो लिविंग थिंग में क्या रहते हैं। लिविंग थिंग में आपको मालूम है प्लांट और एनिमल रहते हैं। तो पहले हम देखते हैं हार्मफुल एनिमल्स कौन से रहते हैं। तो हमारे देखो जो हार्मफुल एनिमल रहेंगे, हार्मफुल हार्मफुल एनिमल्स जो हमारे हैं, तो कौन कौन से रहेगा बताओ हार्मफुल एनिमल। सबसे पहले आप अपने घर से शुरुआत करो, आपके घर में ऐसे कौन से एनिमल जो आपको नुकसान पहुंचाते हैं। सबसे पहले आएगा आपका मॉस्किटो और फ्लाइज। क्या आएगा हमारा? सबसे पहले आएगा मॉस्किटो एंड फ्लाइज। तो देखो ये हमें नुकसान किस तरीके से पहुंचाते हैं। जो मॉस्किटो रहते हैं हमें रात के टाइम मच्छर काटते हैं, जो मच्छर रहते हैं हमें काटते हैं, और इससे क्या होता है हमें डेंगू मलेरिया ये सब बीमारी होने का खतरा होता है। फ्लाइज भी क्या करते हैं, ये जो गंदगी रहती है उस पर जाकर बैठते हैं, फिर हमारे खाने पर आकर बैठते हैं, जिससे हमें बीमारी हो सकती है। तो ये क्या करते हैं मॉस्किटो और फ्लाइज, ये स्प्रेड डिजीज, स्प्रेड डिजीज मतलब ये बीमारी फैला सकते हैं। तो इसके लिए ये हमारे लिए खतरनाक है, ये बीमारी फैलाते हैं। उसके बाद देखो सेकंड में कौन सा है, लाइस एंड टिक। देखो जो लाइस और टिक रहते हैं, लाइस तो आपको मालूम है क्या होता है, जो जू हमारी होती है वो, और टिक देखो ये भी एक तरीके का इंसेक्ट है, एक एनिमल है जो हमारे आप बोलते हो स्किन पे चिपक जाता है और थोड़ा खून चूसते रहते हैं, उसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो लाइस एंड टिक जो रहते हैं क्या करते हैं, ये भी क्या हमारे स्किन डिजीज हमें देते हैं। हमें क्या करते हैं, हमें स्किन डिजीज ये देते हैं। तो ये भी क्या है हमारे लिए हार्मफुल है, क्योंकि ये भी हमें बीमारी देते हैं, बीमारी फैलाते हैं, ठीक है। लाइस और टिक हमें स्किन डिजीज देते हैं। उसके बाद क्या, उसके बाद अगर आप देखोगे आपके घर में कॉकरोच, माइज एंड रेड्स, ये सब भी जानवर है। कॉकरोच हो गए और चूहे हो गए, ये सब कैसे नुकसान पहुंचाते हैं बताओ। ये सब हमें हमारे खाने जो है हमारे, अब कॉकरोच हमारे खाने पे आके बैठता है, उसे गंदा करता है, खाने में बीमारी फैलाता है। और जो माइज एंड रेड्स जो हो गए, ये क्या करते हैं, ये भी हमारे जो भी घर में चीज़ें रखी रहती है उसे काट देते हैं, कपड़े काट देते हैं, या कोई भी चीज़ रखी रही है उसे काट देते हैं, या तो हमारे खाने को झूठा कर देते हैं, हमें खाना फेंकना पड़ता है। तो मतलब ये हो गया कि कॉकरोच और, और माइस और रेट है, ये क्या करते हैं, ये हमारे खाने को नुकसान पहुंचाते हैं, जो हमारे घर में खाना रखा रहता है उसे नुकसान पहुंचाते हैं। तो आप यहाँ पे क्या बोल सकते हो, ये सब हमारे फूड को, हमारे खाने को डिस्ट्रॉय करते हैं, ठीक है। और फिर देखो उसके बाद क्या आएगा, जो पॉइजनस स्नेक्स एंड स्कॉर्पियंस रहते हैं, मतलब कि जो खतरनाक जहरीले सांप रहते हैं और जो बिच्छू रहते हैं हमारे। अगला हमारा क्या है, जो पॉइजनस, जो हमारे पॉइजनस स्नेक मतलब जो जहरीले सांप रहते हैं, और जो हमारे स्कॉर्पियंस जो बिच्छू रहते हैं, ये क्या करते हैं, पॉइजनस स्नेक जो रहते हैं, जो जहरीले सांप रहते हैं और जो स्कॉर्पियंस रहते हैं, ये क्या करते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक जहर हमारी बॉडी में डाल देते हैं, जिससे हमारी मौत हो सकती है। तो इनसे हमें क्या खतरा है, हमें इससे डेथ, हमारी मौत हो सकती है। ठीक है, तो ये सारे हैं हार्मफुल एनिमल्स जो हमें अलग अलग तरीके से नुकसान पहुंचा सकते हैं। ठीक है, मॉस्किटो और फ्लाइज क्या करते हैं, बीमारी फैलाते हैं हमारे खाने पे बैठकर, हमें हमारे शरीर पे हमें काट कर, जिससे हमें डेंगू मलेरिया ये सब हो सकता है। और लाइस और टिक है, ये क्या करते हैं, हमें हमारे चमड़ी की बीमारी, स्किन डिजीज़ देते हैं। और जो हमारे कॉकरोच, माइस एंड रैट है, ये क्या करते हैं, हमारे खाने को ख़राब करते हैं, तो मतलब फूड डिस्ट्रॉय करते हैं। जो पॉइजनस स्नेक और स्कॉर्पियंस रहते हैं, जो जहरीले सांप और बिच्छू रहते हैं, ये हम हमें क्या करते हैं, हमारी जान ले सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारे हार्मफुल एनिमल्स। अब आते हैं हम हार्मफुल प्लांट्स की तरफ। जो हार्मफुल प्लांट्स है वो कैसे नुकसान पहुंचाते हैं हमें। तो अगला टॉपिक हमारा है हार्मफुल प्लांट्स। तो देखो जो हार्मफुल प्लांट्स रहते हैं ये किस तरीके से नुकसान पहुंचाते हैं। जैसे कि हम अगर कोई आ, ऐसा प्लांट रहे आ, जिसको हम टच करते हैं हमें खुजली होने लगती है, बहुत ज़्यादा खुजली होती है, या तो हमारे हाथ से बास आने लगती है, या तो हमारे हाथ पे आ, वो प्लांट के लगने की वजह से समझ लो कट जाता है हमारे हाथ पे। तो इस तरीके से अलग अलग तरीके से प्लांट हमारे लिए नुकसानदेह हो सकते हैं। ठीक है, तो जैसे कि सबसे पहले आप देखोगे प्लांट जो है यहाँ पर डॉडर, पार्थे पार्थेनियम और वीड, ये सब क्या है। तो देखो ये जो प्लांट है, हमारे तीन प्लांट है, डॉडर, पार्थेनियम और वीड, ये बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह है। क्यों? देखो जो डॉडर प्लांट है ये अगर फार्म खेत में इस सब में उग जाए तो ये दूसरे प्लांट को उसकी जो न्यूट्रिएंट्स है ये सब एब्जॉर्ब करता है, दूसरे प्लांट को मार देता है और अपना खुद ये अच्छे से उगता है। और जो पार्थेनियम है, ये जो प्लांट है, ये प्लांट को टच करने से हमें इन्फेक्शन हो सकता है और हमें खुजली ये सब बहुत हो सकती है, तो इसे हमें टच नहीं करना चाहिए। और जो वीड है, अब बोलते हो घास फूस ये सब जो है, ये सब हमारे खेत में जो उगती है, तो इससे क्या होता है, इससे हमारी जो फसल है वो अच्छे से उग नहीं पाती है, जो बाकी भी अनाज रहता है, तो इसके लिए ये भी हमारे लिए हार्मफुल है। इससे जो किसान रहते हैं उन्हें प्रॉब्लम आती है। ओके, अभी देखो उसके बाद अगर आप देखोगे हमें जो बुक में दिया गया है, अगला हमारा क्या है, पोड्स ऑफ नेटल। तो देखो ये जो हमारा नेटल है, इसके जो पोड्स होते हैं, मतलब जि, जिसमें सीड, जैसे कि आपने देखा होगा जो आ, हमारे जो पी जो पीस रहते हैं, पीस मतलब जो मटरफली का पेड़ रहता है, तो पीस में भी देखो एक रहता है पो, पोड, जिसके अंदर उसके छोटे छोटे बीज रहते हैं। तो इसी तरह का नेटल जो है इसमें भी पोड रहता है। तो इसको अगर आप टच करोगे तो क्या होगा, आपको इचिंग होगा, आपको खुजली होने लगेगी। तो इसके लिए हमारे लिए हार्मफुल है क्योंकि इससे हमें बहुत ज़्यादा खुजली होगी टच करने पर। उसके बाद देखो क्या है, कोलोकेशिया लीव्स। जो कोलोकेशिया लीव्स है इसको भी अगर आप टच करोगे, ये भी एक प्लांट की एक पत्ती है, कोलोकेशिया लीव्स। ये प्लांट की पत्ती को अगर आप टच करोगे इससे भी आपको इचिंग होगी, आपको बहुत ज़्यादा बॉडी पे खुजली होगी। इसके लिए इसे भी टच नहीं करना चाहिए, ये भी हमारे लिए हार्मफुल है। जो हमारा अगला प्लांट है वो हमारा है ओलियंडर एंड लेंटेना। इससे क्या होता है, देखो इसे अगर आप टच करोगे तो इस प्लांट से बहुत ज़्यादा बदबू आती है। तो इसको अगर आप टच करने से ना आपके शरीर में, आपके हाथ में या पैर में, जहाँ से भी आपको टच हो जाएगा, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ऑर्डर आएगा, मतलब बहुत ज़्यादा बदबू आएगी, ठीक है। O D O U R odour. तो तो इसके लिए हमें ये प्लांट को टच नहीं करना चाहिए। और देखो हमारा लास्ट में जो है वो है अनकंट्रोल्ड ग्रोथ ऑफ एल्गे। मतलब कि अगर समझ लो आ, पानी में एल्गे हो गया, जो भी आ, आपने देखा होगा ना पानी में एल्गे सब बहुत छोटे छोटे प्लांट उगते रहते हैं। तो इससे क्या होता है, हमारा पानी प्रदूषित हो जाता है, उसे हम पी नहीं सकते, अगर पियेंगे तो बीमारी होगी। तो एक और हमारा ये प्लांट जो है अनकंट्रोल्ड, सॉरी हम डायरेक्ट लिखते हैं एल्गे। इससे क्या होता है, ये हमारे पानी को क्या करता है, पॉल्यूट करता है, हमारा वाटर पॉल्यूशन कर देता है हमें हमारे पानी पानी में। तो इसके लिए हमारे लिए हार्मफुल है क्योंकि ये वाटर पॉल्यूशन करता है। अगर ये पानी में बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो एल्गे, इससे वाटर पॉल्यूशन होता है और हम उस पानी को पी नहीं सकते, पियेंगे तो हमें बीमारी होगी। ये हो गया हमारे हार्मफुल प्लांट्स, मतलब कि जो प्लांट है, जो पेड़ है हमारे लिए हार्मफुल है, नुकसानदेह है, वो ये सारे प्लांट्स है, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वाइल्ड एनिमल्स। अब देखो वाइल्ड एनिमल्स क्या होते हैं, वाइल्ड एनिमल्स कौन से होते हैं, पहले हम हमारा टॉपिक यहाँ पे डाल देते हैं वाइल्ड एनिमल्स। देखो वाइल्ड एनिमल क्या होते हैं, वाइल्ड एनिमल मतलब जंगली जानवर, जो जानवर को हम पाल नहीं सकते, हम पालते नहीं हैं, उन्हें हम बोलते हैं वाइल्ड एनिमल। तो ये जो जानवर रहते हैं ना, इन्हें ये बहुत खतरनाक रहते हैं। अगर इन्हें आप पालोगे तो ये हो सकता है एक दिन आप आप पर ही अटैक कर सकते हैं, आ, हो सकता है आ, आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसके लिए हमें वाइल्ड एनिमल को नहीं पालना चाहिए।
और देखो ऐसे एनिमल, ऐसे जानवर जो दूसरे जानवरों का शिकार करते हैं अपने खाने के लिए, उसे हम बोलते हैं, उन एनिमल्स को बोलते हैं हम प्रेडेटर्स। तो देखो प्रेडेटर्स, प्रेडेटर्स देखो कौन होते हैं, कौन से जानवर को हम प्रेडेटर बोलते हैं, जो दूसरे जानवरों को हंट, मतलब दूसरे जानवरों को हंट करते हैं, शिकार करते हैं, किसके लिए, खाने के लिए। यहाँ पे हम लिख देते हैं फॉर food. ठीक है, मतलब कि प्रेडेटर कौन से होते हैं? जो दूसरे जानवरों को हंट करते हैं, दूसरे जानवरों को मारते हैं, शिकार करते हैं अपने खाने के लिए, उसे उन जानवरों को हम प्रेडेटर बोलते हैं। जैसे कि हमारे प्रेडेटर में कौन कौन से जानवर आ जाएंगे? हमारा लायन हो गया, टाइगर हो गया, ठीक है। तो ये जो जानवर है ये हमारे प्रेडेटर में आते हैं, ये दूसरे जानवरों का शिकार करते हैं अपना खाना अपने आ, अपने खाने के लिए, ठीक है। इनके अलावा लायन टाइगर के अलावा अगर आप और एग्जाम्पल इसमें लिखना चाहो तो लिख सकते हो। कौन से हमारे जानवर है? जैसे कि लेपर्ड, जिसे आप चीता बोलते हो, और हमारा वुल्फ हो गया, वुल्फ्स जिसे आप भेड़िया बोलते हो। तो ये सारे जानवर है जो दूसरे जानवरों का शिकार करते हैं अपने खाने के लिए, तो इन सारे जानवरों को हम बोलते हैं प्रेडेटर, ठीक है। अभी देखो यहाँ पर आपने देखा ही होगा कि कैसे इंसान जंगल को काट कर अपने सड़क रोड बना रहा है, जंगल को काट कर अपने घर बना रहा है, बिल्डिंग बना रहा है। तो ये सब की वजह से क्या होता है? ये सब की वजह से होता है डिफॉरेस्टेशन, मतलब जंगल जंगल को काटना, वहां पर अपना रोड बनाना, घर बनाना, इससे हो जाता है डिफॉरेस्टेशन। तो डिफॉरेस्टेशन की वजह से क्या होता है, एनिमल जो है, जो जानवर है, उनका घर बर्बाद होता है, उनका घर उजड़ जाता है, आप बोल सकते हो। तो उससे क्या होता है, जो जानवर रहते हैं अब उनके पास शिकार करने के लिए कुछ ज़्यादा रहता नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी इंसान लोग उनके घर में चले गए हैं, समझ लो जंगल उनका घर है तो इंसान लोग चले गए हैं, तो उन्हें अब ज़्यादा शिकार करने मिल नहीं रहा है, जानवर बहुत कम बचे हैं। तो कभी कभी क्या होता है, ये लोग जो ह्यूमन सेटलमेंट्स रहते हैं, जो इंसान की बस्तियाँ रहती है, ह्यूमन सेटलमेंट्स जो रहते हैं, इनमें ये जा, जानवर क्या करते हैं, एंटर करते हैं, इनमें ये जानवर आ जाते हैं, जो वाइल्ड एनिमल रहते हैं, ये वाइल्ड एनिमल्स आ जाते हैं इंसान की ह्यूमन सेटलमेंट, इंसान की बस्ती में एंटर करते हैं। और जब ये इंसान की बस्ती में आते हैं तब ये क्या करते हैं, ये नुकसान पहुंचाते हैं, ये हार्म पहुंचाते हैं किन्हें, जो पालतू जानवर रहते हैं, जो डोमेस्टिक एनिमल्स रहते हैं, जो हमारे पालतू जानवर गाय बैल ये सबको क्या करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं। वो नुकसान कैसे पहुंचाते हैं, जो हमारे डोमेस्टिक एनिमल को ये इन्हें किल कर देते हैं, मतलब मार देते हैं। और कभी कभी ये जो लोग रहते हैं, जो पीपल रहते हैं, जो बस्ती में लोग रहते हैं, जो ह्यूमंस रहते हैं, उन्हें भी मार देते हैं या तो इंजर्ड कर देते हैं, ठीक है। तो ये नुकसान होता है डिफॉरेस्टेशन की वजह से जो इंसान करते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो डिफॉरेस्टेशन की स्पेलिंग गलत है, यहाँ पे डी ई आएगा और यहाँ पे एफ ओ आएगा, ठीक है, डिफॉरेस्टेशन, ठीक है। तो आप समझ गए वाइल्ड एनिमल क्या होता है। वाइल्ड एनिमल मतलब ऐसे जानवर जो जंगल में रहते हों, जिन्हें हम पाल नहीं सकते हैं, जो जिन्हें हम डोमेस्टिकेट नहीं कर सकते, उन्हें हम वाइल्ड एनिमल बोलते हैं। और ऐसे वाइल्ड एनिमल्स, ऐसे जानवर जो दूसरे जानवरों को हंट करते हैं, शिकार करते हैं अपने खाने के लिए, उसे हम बोलते हैं प्रेडेटर। और हमारे प्रेडेटर के एग्जाम्पल क्या है, लायन हमारा शेर है, टाइगर है, लेपर्ड है, वुल्व्स है। ये सारे हमारे हैं वाइल्ड एनिमल सॉरी प्रेडेटर के एग्जाम्पल, जो दूसरे जानवरों का शिकार करके अपना खाना
खाते हैं। उसके बाद हमने देखा डिफॉरेस्टेशन, मतलब कि जंगलों का काटा जाना इंसान द्वारा ताकि वो अपना रोड और अपने बिल्डिंग घर बना पाए। तो डिफॉरेस्टेशन की वजह से क्या होता है, जो जानवर रहते हैं, जो एनिमल रहते हैं, वो ह्यूमन सेटलमेंट में, मतलब इंसानों की बस्तियों में आ जाते हैं और इससे क्या होता है, ये नुकसान पहुंचाते हैं, हार्म पहुंचाते हैं हमारे डोमेस्टिक एनिमल्स को, हमारे जो पालतू जानवर है, कैसे वो उन्हें मार देते हैं, खा जाते हैं। और कभी कभी वो पीपल, जो लोग रहते हैं, उन्हें भी नुकसान पहुंचाते हैं, कैसे वो उन्हें मार देते हैं या तो इंजर्ड कर देते हैं, जख्मी कर देते हैं। ठीक है, तो चलो अभी हम आगे चलते हैं। यहाँ पर देखो अभी जो आपको लास्ट में दिया गया आपकी बुक में, वहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि जो प्लांट्स और एनिमल्स जो रहते हैं इनके बारे में आपको जानकारी मिल सकती है कहाँ पर, नेशनल ज्योग्राफिक, डिस्कवरी, ये सब जो चैनल है यहाँ पर ये जानकारी देते हैं। तो यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो नेशनल ज्योग्राफिक है हमारा, जो टीवी पर जो चैनल आता है, आपने देखा होगा कभी ना कभी, आपके मम्मी डैडी अगर लगाए होंगे, एक तो नेशनल ज्योग्राफिक है और एक हमारा है डिस्कवरी। ये जो चैनल्स रहते हैं इस पर हमें क्या होता है, इस पर हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, इसमें हमें जानकारी मिलती है। किसके बारे में हमें जानकारी मिलती है, ये जो चैनल्स रहते हैं इस पे हमें जानवरों के बारे में, प्लांट के बारे में हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में। ठीक है, तो ये बहुत सारी इंफॉर्मेशन देते हैं, बहुत सारी जानकारी देते हैं, आप यहाँ पर जाकर देख सकते हो। आपको जो एनिमल है कैसे शिकार करते हैं, कैसे रहते हैं, वो कहाँ पर रहते हैं, जो प्लांट है वो कौन कौन सी जगह पर कैसे प्लांट उगते हैं, वो कैसे अपना खाना बनाते हैं, सारी जानकारी आपको ये जो दो चैनल है इन पर अच्छे से दी जाती है। ठीक है, अब देखो लास्ट में आपको एक बात हमेशा याद रखना है, जो प्लांट्स और एनिमल्स जो है, जो हमारे प्लांट्स और जो हमारे एनिमल्स है, ये क्या है, ये हमारे नेचुरल रिसोर्स में आते हैं। ठीक है, मतलब ये प्रकृति प्रकृति के द्वारा हमें मिलते हैं। ये हम क्या खुद से प्लांट और एनिमल को बनाते हैं? नहीं, ये हमें क्या कैसे मिलते हैं, हमें नेचर के द्वारा मिलते हैं। मतलब ये हमारे क्या है, नेचुरल रिसोर्स है, ये हमारे नेचुरल रिसोर्स है। तो हमारे ये नेचुरल रिसोर्स है, तो हमें हमारी क्या जिम्मेदारी बनती है, जो भी हमें प्रकृति से मिलते हैं हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम उसको अच्छे से रखें, उसको प्रोटेक्ट करें, उसको कंजर्व करें। तो प्लांट और एनिमल को कंजर्व करना और प्रोटेक्ट करना हमारी जिम्मेदारी बनती है। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखना है। ओके, तो यहाँ पर हमारा जो चैप्टर है कंप्लीट हो गया है। I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे। अगर आपको कुछ भी नहीं समझा हो आप कमेंट सेक्शन में बताओ, वहाँ पे मैं आपका डाउट क्लियर करूंगा। तो यहाँ पर हमारा सेकंड जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो गया है, the living world हमने कंप्लीट कर लिया है। अभी इसके अगले वीडियो में मैं आपको क्वेश्चन आंसर दे दूंगा, वहां से आप क्वेश्चन आंसर भी कर लेना। तो मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.